नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। आज सिर्फ एक सवाल लेकर आपके पास मैं पहुँची हूँ कि क्या इस समय इस मुल्क में सबसे बड़ी डिबेट, सबसे बड़ी बहस रंग पर है? कौन सा रंग शर्मीला और कौन सा रंग बेशर्म, कौन सा रंग भगवा और वह रंग किसे पहनना है, कौन सा रंग केसरिया है, क्या यही हमारा सबसे बड़ा मुद्दा है? और अगर मुद्दा है तो यह मुद्दा कौन बना रहा है? दोस्तों, बतौर भारतीय महिला मैं आपसे आपके सामने खड़ी हूँ कुछ जरूरी सवाल लेकर। सबसे बड़ा सवाल यह कि आखिर कौन तय करेगा कि मैंने यह जो रंग पहना है यह पहनना मुझे चाहिए या नहीं, या आपने जो रंग पहना है क्या वह रंग पहनकर किसी की भावनाएँ आहत हो जाती हैं? और हमारी भावनाएँ, भारतीयों की भावनाएँ, या यूँ कहें कि कुछ लोगों की भावनाएँ अक्सर इस तरह से आहत क्यों हो जाती हैं या आहत क्यों करवा दी जाती हैं? यहाँ पर निश्चित तौर पर मैं चर्चा आपसे कर रही हूँ पठान फिल्म के एक गाने को लेकर, बेशर्म रंग को लेकर, जिस तरह की बहस, जिस तरह की अश्लील बहस तमाम लोगों पर परोसी जा रही है उस पर। इस पर बात करने से पहले सबसे जरूरी सवाल यह कि यह बात उठा कौन रहा है और उठा रहा है तो क्यों उठा रहा है? जिस तरह से देश के सांसद, जी हाँ सांसद जिन्हें जनता चुनकर भेजती है, जिस तरह से देश के राज्य के गृह मंत्री सीधे सीधे महिलाओं पर, अभिनेत्रियों पर निशाना साध रहे हैं, सिर्फ मुसलमानों पर ही नहीं, महिलाओं पर निशाना साध रहे हैं, अभिनेत्री पर निशाना साध रहे हैं और यह बता रहे हैं कि ये टुकड़े टुकड़े गैंग की हैं, इसलिए इन्होंने इस रंग के कपड़े पहने, इस रंग की बिकनी पहनी जिसका उन्हें अधिकार नहीं।
deepika padukone जी टुकड़े टुकड़े गैंग की समर्थक रही हैं जेएनयू वाले उसमें, और इसलिए मैं ये निवेदन करूँगा कि इसके दृश्यों को ठीक करें, वेशभूषा को ठीक करें, अन्यथा मध्य प्रदेश में इस फिल्म को अनुमति दी जाए या न दी जाए, ये विचारणीय प्रश्न होगा।
यहां सीधा सवाल आपसे कि क्या अब आने वाले दिनों में इस मुल्क में हम यह सोचेंगे कि हरा रंग पहना है तो हम प्रो मुसलमान हो जाएँगे या मुसलमान समर्थक देखे जाएँगे? क्या झंडों के रंग, सब्जियों के रंग, सब रंग घालमेल करके हम सिर्फ और सिर्फ नफरत करेंगे? और दूसरा सवाल जो मैं सांसद और मध्य प्रदेश के गृह मंत्री से पूछना चाहती हूं, जनाब, केसरिया रंग आपका नहीं है, भगवा रंग आपका नहीं है, यह हम सबका है। ये देश के झंडे का रंग है, भगत सिंह का रंग है। इस पर सिर्फ आप कैसे अपना दावा ठोक सकते हैं? हम तमाम लोग सिर्फ इस मुल्क के ही नहीं, दुनिया में ये रंग चलता है। इस रंग पर आधारित करके अपनी राजनीति आप ना चलाएँ, क्योंकि आप खुद फंस जाएँगे। मैं उन तमाम वीडियोस, उन तमाम bollywood के गानों के जिक्र नहीं करना चाहती जहाँ पर इस रंग का इस्तेमाल किया गया है, क्योंकि यह डिबेट मेरे लिए बेमानी है कि इस रंग को पहनकर कौन क्या कर रहा था। चाहे वह देश की मंत्री स्मृति ईरानी को लेकर जो वीडियो चल रहा है 1998 का, जब वो मिस इंडिया कंपटीशन में गई थी, या फिर सांसद हेमा मालिनी का। सवाल यह नहीं है कि उन्होंने तब क्या पहना या अब क्या पहन रही हैं, इसका अधिकार हर किसी को उस समय भी था, अभी भी। यहां बुनियादी सवाल यह है कि इस नॉन इशू को इशू बनाने में राजनीति क्या है। क्यों आखिर पठान, पठान के boycott की डिबेट और यह कहना देश की संसद के भीतर खड़े होकर, उसके परिसर में खड़े होकर कैसे कोई सांसद कह सकता है, अपील कर सकता है हिंदुओं से कि अगर आप हिंदू हैं तो इस फिल्म को ना देखने जाइए।
अगर कहीं कहीं पर भी भगवे का अपमान होता है या कहीं पर भी आपत्तिजनक कोई भी सीन दिखाई देता है तो मुझे लगता है सेंसर बोर्ड को पहले उन्होंने खुद देखना चाहिए, तब जाके उन्होंने रिलीज करने की परमिशन देनी चाहिए। अगर कहीं पर भी हमारे देश के लोगों की आस्था को ठेस पहुँचती है तो वो चीज स्क्रीन पे नहीं आनी चाहिए। हम भी उसका विरोध करते हैं।
और जिसने अपमान किया, ये जो कोई भी है, जो मूवी बनाया है, जो हीरो है या हीरोइन है, अगर इस प्रकार से इसने बेशर्म कहा है भगवा के रंग को, तो उनको सावधान करती हूँ, उनको इसका सामना करना पड़ेगा। और मैं जनता से अपील करती हूँ कि इनके पेट पर लात मारो, इनके धंधों को उजाड़ दो और इनका कभी भी कोई फिल्म मत देखिए।
मेरा मानना है कि यह शुद्ध रूप से अनकॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटमेंट है जिसे सांसदों को वापस लेना चाहिए और इस पर बहस मुबाहिसा कर कर देश के युवाओं का दिमाग, उनका समय भ्रमित नहीं करना चाहिए। मेरा यह साफ मानना है कि यह पूरी की पूरी डिबेट पठान और पठान के बेशर्म रंग पर जानबूझकर प्लांट की गई है। सुनियोजित ढंग से इस पर सारी बहस को पैदा किया गया है, खड़ा किया गया है। बहुत ठोस वजह है इसकी, क्योंकि संसद के भीतर सरकार बुरी तरह से घिर रही थी। चाहे चीन का मसला हो, चाहे ईडी रेड्स का मसला हो, चाहे बेरोजगारी का मसला हो, इन तमाम सवालों पर जबरदस्त बहस चल रही थी जिस पर सरकार को जवाब देते नहीं बन रहा था। अब आप देखिए कि पूरे परिदृश्य से जो कुछ अरुणाचल में हुआ वह सीन से गायब हो गया। जो कुछ सवाल जवाब ईडी रेट्स पर हो रहे थे वे पटल से ही गायब हो गए। देश की संसद में दूसरे ढंग से डिबेट को मोड़ने की कोशिश की गई। और इसमें क्या ही कहिए कि जिस तरह से हमारा प्रिय मीडिया चुन चुनकर ठीक उन सांसदों के पास पहुंचता है बाइट्स लेने के लिए जिनके जवाब तकरीबन सबको पहले से पता हैं और उन्हें वही जवाब मिलता है जिस पर वे खेल सकते हैं, चाहे वो sadhvi pragya हो या फिर नवनीत राणा हो या मध्य प्रदेश के गृह मंत्री और इस तरह के अनगिनत लोग, उन सबको केंद्र में लाकर पूरा का पूरा टूल किट तैयार किया जाता है ताकि दिन भर सिर्फ और सिर्फ इसी पर बहस चल सके। और इस तरह से मुसलमानों के खिलाफ और मुसलमानों से भी ज्यादा भारतीय महिलाओं के खिलाफ एक पूरा का पूरा माहौल तैयार किया जाता है। शायद इस समय हमें सोचना इस पर जरूरी है कि ये जो गैर मुद्दा है, नॉन इशू है, इसे इशू बनाने की जो पॉलिटिक्स है यह हिंदू मुसलमान भेद पैदा करने से भी ज्यादा खतरनाक है। और अंत में सिर्फ दो बातें जिनका सीधा-सीधा संपर्क shahrukh खान ने जो कलकत्ता में कहा उससे है। आप देखना चाहें फिल्म, नहीं देखना चाहें, आप कश्मीर फाइल्स देखें, नहीं देखें, पठान देखें, नहीं देखें, कोई भी फिल्म ना देखें। फिल्म देखना न देखना मुद्दा नहीं है। मुद्दा सिर्फ यह है कि सोशल मीडिया पर जो इस तरह की नफरती ब्रिगेड है, इसे हम किस तरह से काबू में पाएं, और अगर काबू में नहीं पाएंगे तो हमारे यह प्यारे रंग शायद हमसे छिन जाएंगे। शुक्रिया।